अस्सलाम वालेकुम students, मैं हूं आपकी course instructor Mam Kousar Parveen. Welcome to my YouTube channel learnbiologywithease. तो स्टूडेंट, आज जो हम टॉपिक कर रहे हैं सेकेंड ईयर क्लास का सेकंड टॉपिक, थर्ड टॉपिक है osmoregulation in plants. Students, अब यहाँ पर देखते हैं जो प्लांट्स होते हैं, अगर उनको उनके एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हम देखें तो उनकी कितनी कैटेगरीज आती हैं। बेसिकली हमारे पास थ्री आती हैं, hydrophytes, mesophytes and xerophytes. इसको भी हम आसानी से अंडरस्टैंड करेंगे ताकि ये हमें याद रहे। जी, सबसे पहले हम लोग देखते हैं hydrophytes क्या होती हैं। Hydrophytes, इस नाम के हम दो पैच कर लेते हैं, दो हिस्से कर लेते हैं ताकि हमें ये ईजिली समझ आए। एक लफ्ज़ हाइड्रो देखें और दूसरा फाइट। जो फाइट का वर्ड होता है ये हम प्लांट के लिए इस्तेमाल करते हैं और जो हाइड्रो होता है वो वाटर के लिए यूज़ करते हैं। अब इससे आपके माइंड में क्या आया कि ऐसे प्लांट्स जो वाटर के अंदर रहते हैं, मीन टू से जिनको फ्लडिंग ऑफ वाटर का सामना होता है। अब ज़रा इनको हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि इनकी पहले तो हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे इसकी डेफिनेशन को, फिर देखेंगे कि इनके अंदर कौन-कौन सी ऐसी अडाप्टेशन है जिसकी वजह से ये सूटेबल है उस इन्वायरमेंट के लिए। सबसे पहले students आपने याद रखना है कि ऐसे प्लांट्स जो वाटर के अंदर रहते हैं वो उनको क्या कहते हैं, प्लांट्स इन वाटर, इसका water bodies is called hydrophytes. अब सबसे पहले देखते हैं कि इन hydrophytes ने अपने अंदर कौन-कौन सी ऐसी अडाप्टेशंस हैं जिसको इन लोगों ने अडॉप्ट किया ताकि ये, ये इस एनवायरनमेंट के लिए सूटेबल हों। फर्स्ट ऑफ ऑल, अच्छा यहाँ पर ये रखना आपने याद रखना है कि इनको फेस क्या करना पड़ता है, flooding of water. Flooding of water यानी कि इनके पास बहुत ज़्यादा वाटर की ज़्यादती होती है, इनको जो मसला होता है वाटर की बहुत ज़्यादती होती है, इनको फेस करनी होती है। तो इनके अंदर जो अडाप्टेशन होंगी वो इस किस्म की होंगी कि अब क्योंकि बहुत ज़्यादा वाटर है ना, तो इन्होंने क्या करना है, जो एक्स्ट्रा है, जो इनकी ज़रूरत से ज़्या-, ज़्यादा वाटर है उसको इन्होंने रिमूव करना है। अब इसमें एक जो ख़ास बात है, एक तो ये है कि इनके जो लीव्स होंगे, पत्ते होंगे, वो लार्ज होंगे। अब पत्ते लार्ज होंगे तो जाहिर सी बात है इससे क्या होगा, उनका लीफ का सरफेस एरिया ज़्यादा होगा।
सरफेस एरिया ज़्यादा होगा। अच्छा, अब दूसरी क्या ख़ास बात है? दूसरी बात यह है कि इनके लीव्स के ऊपर नंबर ऑफ स्टोमेटा ज़्यादा हैं, नंबर ऑफ स्टोमेटा मोर हैं, नंबर ऑफ स्टोमेटा ज़्यादा हैं। अपर एपिडर्मिस पर भी होंगे और लोअर एपिडर्मिस पर भी होंगे। तो क्या होगा इससे, अब जब नंबर ऑफ स्टोमेटा ज़्यादा होंगे, लीफ का सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, उस पर बहुत ज़्यादा ऊपर भी होंगे नीचे भी होंगे, तो क्या होगा, वाटर ट्रांसपायरेशन के थ्रू, यानी कि ट्रांसपायरेशन कौन सी, स्टोमेटल ट्रांसपायरेशन, ठीक है, तो ट्रांसपायरेशन के थ्रू वाटर को वो इवापोरेट कर देंगे, यानी कि इवापोरेशन का प्रोसेस करके वो रिमूव कर देंगे एक्स्ट्रा वाटर को। तो स्टोमेटल ट्रांसपायरेशन, तो नंबर ऑफ स्टोमेटा ज़्यादा है, पानी जो ज़्यादा होगा उसको रिमूव कर देंगे बॉडी से। अब यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ पर एग्जाम्पल क्या हो हम पुट कर सकते हैं, ऐसे कौन से हैं, तो इसमें आप एग्जाम्पल जो दे सकते हैं वो होगी water lily, water lily. Next है हमारे पास मीजोफाइट, मीजोफाइट। अब students आपने इससे यहाँ पर इसके भी वैसे ही दो पैच कर लेते हैं ताकि हमें आसानी हो समझने में। मीज़ो से आप लोगों ने याद रखना है मॉडरेट, ठीक है, याद रखने के लिए एक टिप दे रही हूँ, मॉडरेट। और फाइट के मीनिंग्स क्या है, वही प्लांट। मीन टू से ये ऐसे प्लांट्स हैं जो इस तरह के माहौल में होंगे जहाँ पर वाटर सप्लाई मॉडरेट होगी, मतलब बहुत ज़्यादा वाटर भी इनको, फ्लडिंग ऑफ वाटर भी नहीं होगा और शॉर्टेज ऑफ वाटर भी नहीं होगा। Plants in moderate water supply, in moderate water supply. अब इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर आप लोग देखें जो लीफ का सरफेस एरिया होगा, लीफ का सरफेस एरिया नॉर्मल होगा, बहुत ज़्यादा भी नहीं होगा, मॉडरेट सरफेस एरिया होगा।
अब मॉडरेट सरफेस एरिया जैसे कि हमारे इस टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में है, मतलब उनमें स्टोमेटा कितने होते हैं, इतने तकरीबन एक से दो परसेंट सरफेस एरिया जो होता है उसको वो कवर करते हैं स्टोमेटा जो होते हैं। और इसके अलावा लेंटिसेल वगैरह बाकी भी ट्रांसपिरेशन होती है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ट्रांसपिरेशन का मैकेनिज्म होगा, लेकिन क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा वाटर के उसमें है नहीं है ना, मतलब ज़्यादा वाटर, फ्लडिंग ऑफ वाटर भी नहीं है, इनको शॉर्टेज ऑफ वाटर भी नहीं है, तो ये जो थोड़ा बहुत इनका पास एक्स्ट्रा होगा उसको थ्रू ट्रांसपिरेशन रिमूव कर देंगे। इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। इसकी एग्जांपल में हमारे पास रोज़ है, ब्रासिका हो गई, मैंगो है, ये तमाम क्या हैं इसकी एग्जांपल्स हैं। थर्ड वन को देखते हैं जो कि है xerophytes. Xerophytes. अब students xerophytes इसके भी सेम वही फाइट किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, पौधे के लिए। और यहाँ पर ये जो है ये हम लोग किस चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो सहराई होते हैं, जो डेजर्ट से बिलोंग करते होते हैं पौधे, डेजर्ट से बिलोंग करते हैं जहाँ पर वाटर की शॉर्टेज होती है, तो वो पौधे जो डेजर्ट के अंदर या जहाँ पर खुश्क, खुश्क साली होगी, जहाँ पर पानी की शॉर्टेज होगी, तो ये इसमें वो पौधे आएंगे, यानी कि plants with shortage of water, of water. तो अब देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या प्लांट्स ने अपने आप को इस माहौल में एडजस्ट करने के लिए ख़ुद में ऐसी कौन-कौन सी अडाप्टेशन की है। सबसे पहले देखते हैं इनके जो लीफ होंगे मॉडिफाइड थिक लीव्स होंगे, थिक लीव्स जो कि बहुत स्मॉल होंगे, बहुत नंबर ऑफ स्टोमेटा बहुत लेस होंगे, लेस स्टोमेटा होंगे। और ये होंगे कहाँ, लोअर एपिडर्मिस में, क्योंकि अगर ऊपर होंगे तो उससे क्या होगा, स्टोमेटा के थ्रू इवापोरेशन होगी, पानी ज़ाया हो जाएगा। और इन बेचारों को तो पहले ही शॉर्टेज ऑफ वाटर है, तो क्या होगा, लोअर जो एपिडर्मिस होगी, अगर कभी ज़्यादा होता है तो उससे होंगे, वरना इतने ज़्यादा नहीं होंगे। अब इसके अलावा ये स्टोमेटा मौजूद कहाँ होंगे, डिप्रेशंस के अंदर होंगे, यानी कि गड्ढे होंगे, उनके अंदर ये मौजूद होंगे। अच्छा, अब इसके अलावा और क्या होगा, जो इनके लीव्स होंगे उन पर क्यूटिकल की लेयर होंगी, क्यूटिकल होगी, थिक होंगी, लेदरी।
अब क्या होगा, ऐसा भी है कि जब इनके पास ड्राइएस्ट सीज़न होगा, ड्राइएस्ट सीज़न यानी कि फुल खुश्क साली होगी, तो तब ये शेड कर देंगे लीव्स को, लीव्स को ही शेड कर देंगे ताकि बिल्कुल भी वाटर ज़ाया ना हो। अच्छा, इसके अलावा और इनके अंदर जो एक ख़ास फीचर है वो सकुलेंट ऑर्गन्स हैं। अब ये सकुलेंट ऑर्गन्स, सकुलेंट ऑर्गन्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स? ये जूसी होते हैं, जूसी पैरेन्काइमेटस सेल्स होते हैं और पैरेन्काइमा सेल होते हैं, जूसी होते हैं और ये क्या कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं वाटर को, तो इनको हम क्या कहते हैं, सकुलेंट ऑर्गन। अब इसकी एग्जांपल हम देखते हैं, इसकी एग्जांपल क्या हो सकती है। इसकी एग्जांपल में है कैक्टस। जी स्टूडेंट्स, ये टॉपिक भी हम लोगों ने कवर किया, उम्मीद करती हूँ आपको समझ आया होगा। इसमें आप इससे रिलेटेड आपको कोई भी सवाल पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। कीप वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।